राधे राधे यह वीडियो आपको जीवन का सही मार्ग दर्शन कराएगी और जीवन को अच्छे से जीना सिखाएगी श्री कृष्ण ने अर्जुन को जो गीता में उपदेश दिये आजस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि जीवन जीने का सही तरीका क्या है उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर देना श्री कृष्ण जी कहते हैं एक, कोई भी अपने कर्म से भाग नहीं सकता कर्म का फल तो भुगतना ही पड़ता है इसलिए अच्छे कर्म करो ताकि अच्छे फल मिले दो, ज्यादा खुश होने पर और ज्यादा दुखी होने पर निर्नाय नहीं लेना चाहिए क्योंकि ये दोनों परिस्थितियां आपको सही निर्यय नहीं लेने देती हैं तीन, जो होने वाला है वो होकर ही रहता है 6. मानव कल्यान ही भगवत गीता का प्रमु खुद्देश्य है, इसलिए मनुश्य को अपने कर्तवियों का पालन करते समय, मानव कल्यान को प्राथमिक्ता देनी चाहिए। जो व्यवहार आपको दूसरों से अपने लिए पसंद ना हो, ऐसा व्यवहार दूसरों के साथ भी ना करें। 8. हे पार, तुम फल की चिंता मत करो, अपना जरूरी कर्म करते रहो, में फल जरूर दुनगा। 9. तुम्हारे साथ जो हुआ वह अच्छा हुआ, जो हो रहा है वो भी अच्छा है और जो होगा वो भी अच्छा होगा। 10. जीवन का आनंद ना तो भूतकाल में है और ना भविश्यकाल में, बल्कि जीवन तो बस वर्तमान को जीने में है। 11. मन की शांती से बढ़कर इस संसार में कोई भी संपत्ती नहीं है। 12. जो व्यक्ति मन को नियंत्रित नहीं करते, उनके लिए मन शत्रू के समान कार्य करता है। 13. जो लोग बुद्धी को छोड़कर भावनाओं में बह जाते हैं, उन्हें हर कोई मूप बना सकता है। 14. कोई भी इंसान अपने जन्म से नहीं, बल्कि अपने कर्मों से महान बनता है। 16. जब इंसान अपने काम में आनन खोर्ज लेता हैं, तब वे पूर्मता प्राप्त कर लेता है। 17. व्यक्ति को अपनी इंद्रियों को वश में रखने के लिए बुद्धी और मन को नियंत्रित रखना होगा। 18. इंसान हमेशा अपने भाग्य को कोस्ता है, ये जानते हुए भी कि भाग्य से भी उचा उसका कर्म है जिसके स्वयम के हाथों में है। 19. इस दुनिया में कोई भी पूरी तरह से सही नहीं है, इसलिए लोगों की अच्छायों को देखकर उनके साथ अच्छे रिष्टे बनाए। 20. जब हमारा मन कमजोर होता है, तब परिस्तितियां समस्या बन जाती है और जब हमारा मन कठोर होता है, तब परिस्तितियां चुनोती बन जाती है। 21. अगर आप अपनी गलतियों से कुछ सीखते हो, तो गलतियां सीडियां बनती हैं और अगर नहीं सीखते हैं, तो गलतियां सागर हैं, फैसला आपका है चरना है या डूबना है 22. जो जितना शांत होता है वो उतनी ही गहराई से अपनी बुद्धी का प्रयोग कर सकता है 23. निंदा से घबरा कर अपने लक्षय को न छोड़े क्योंकि लक्षय मिलते ही निंदा करने वालों की राय बदल जाती है 24. सबसे समझदार इंसान वही है जो सफलता मिलने पर रहनकार में नहीं आता और असफलता में गम्में नहीं दूप जाता है 25. नकारात्मत विचारों का आनात है लेकिन ये आप पर निर्भर करता है कि आप उन्हें महत्वत देते हैं या फिर अपने सकारात्मत विचारों पर ही ध्यान लगाए रहते हैं 26. जो इनसान सभी इच्छाएं त्याग देता है उसे शांती की प्राप्थ होती है 27. प्रत्येक बुद्धिमान व्यक्ति को प्रोध और लोग त्याग देना चाहिए क्योंकि इससे आत्मा का पतन होता है 28. जो आपका है वो आपको मिलकर ही रहेंगा फिर चाहे उसे चीनने के लिए पूरी काइनात एक हो जाए 29. हमेशा याद रखना बहतरीन दिनों के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है 30. प्रेरना का सबसे बड़ा स्रोत आपके अपने विचार है इसलिए बड़ा सोचे और खुद को जितने के लिए हमेशा प्रेरित करें 31. अच्छे कर्म करने के बावजूद भी लोग केवल आपकी बुराया ही याद रखेगे इसलिए लोग क्या कहते है इस पर ध्यान मत दो आप सिर्फ अपना कार्य करते रहो 32. नरग के तीन द्वार हैं वासना, क्रोद और लालच 33. मैं उन्हें ग्यान देता हूं जो सदा मुझसे जुए रहते हैं और जो मुझसे प्रेम करते हैं 34. समय से पहले और भाग्य से अधिक किसी को कुछ भी नहीं मिलता 35. इनसान अपने विश्वास से बनता है, जैसा वो विश्वास करता है, वैसा वो बन जाता है 36. लगातार कोशिश करने से अशांत मन को वश्वे किया जा सकता है 37. सिर्फ मन ही किसी का दोस्ट और किसी का दुश्मन होता है 38. चुप रहने से बड़ा कोई जवाब नहीं और माफ कर देने से बड़ी कोई सजा नही 49. जो चीजे तुम्हारे दाइरे से बाहर हो उसमें समय गवाना मूर खता है 40. जो दान करतव या समझ कर बिना किसी शक्के किसी जरूरतमंद इंसान को दिया जाए, वही सच्चा दान है 41. जीवन का दूसरा नाम संधर्श है 42. जिस तरह आग सोने को परक्ती है उसी तरह मुसीबत एक बहादुर इंसान को 43. अभिमान नहीं होना चाहिए कि मुझे किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी और यह वहम भी नहीं होना चाहिए कि सबको मेरी जरूरत पड़ेगी 44. जो मनुष्य फल की एक्षा का त्याग करके केवल कर्म पर ध्यान देता है वहवश्य ही जीवन में सफल होता है 45. मदद सब की करो मगर आशा किसी से मत रखो क्योंकि सेवा का सही मूले इश्वर ही दे सकते हैं 46. जैसे समुद्र के पार जाने के लिए नाव ही एक मात्र जर्या है वैसे ही स्वर्ग में जाने के लिए सत्य ही एक सीधी है 47. सची दोस्ती दुख को आधा और सुख को दो गुना कर देती है 48. जितना हो सके खमोश रहना ही अच्छा है क्योंकि सबसे ज्यादा गुनाह इंसान से उसकी जुबान ही करवाती है 49. परिवर्तन संसार का नियम है समय के साथ संसार में हर चीज परिवर्तन के नियम का पालन करती है 50. जो भी ग्या उस पर दुख क्यों करना जो है उस पर हंकार क्यों करना और जो आने वाला है उसका मुह क्यों करना